गुजराट से बोरियों में कपास के बीच को लाकर रीपैकिंग कर रीपैकिंग किये हुए बीजों को किसानों को बिक्री की जाती थी 296 बोरी बीच जब की गई है पुलिस ने एक ट्रुक भी इसके साथ जब किया है रात से ही पुलिस, कृशीव, राजस, विभाग के अधीकारी मौके पर पहुँच गए थे पुलिस ने आदी रात में कारवाई की अभी भी कारवाई जारी है सिवग्राम पुलिस ने इस ममन में 6 आरोपियों को हिरासत में भी लिया है बोगस कपास के बीजो को रीपेकिंग कर चंद्रपूर, भंडारा, गोंदिया और नाकपूर भेजा जाता था सिवग्राम पुलिस टेशन के तहद महसाला में कारवाई एक घर में गुजरात से बोरियों में लाए बीजो की छोटे पैकेट में रीपेकिंग की जाती थी अलग-अलग नामों से पैकेट तयार करके बिक्री किये जाते थे प्रशासन के ओर से पंचनामा कर मुकदमा दर्च करनी की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है जिला पुलिस अधिक्षक ने आधी रात को घटना स्तल को भेट दी तैसिलदार रमेश कोड़ पेक रिशे विभाग के अधिकारी स्थानिया अपराट शाखा के पुलिस निरक्षक संजै गायकवार सावंगी थानेदा धर्णाजी जड़क पंचनामा कर रहे है शे दो हजार तेविस को एक बात्मीदार के मातपस से हमको एक इनफर्मिशन मिली के मसाड़ा गाउं में जो की सेवागराम पुलिस टेशन के अंतरगात आता है एक बोगस बियाना बनाने का एक कारखाना चाल हुआ है तो इस पे सेवागराम पुलिस टेशन के टीम और लोकल क्राइम ब्रांच के इसके रेड की रेड करने के बाद देखा तो वहाँ पर बहुत ही धक्कादायक चीजें सामने आई जिसमें की एक पूरा का पूरा कारखाना जिसमें बरकर लगे हुए थे वहाँ पे चल रहा थ तो इस बीज बनाने की कंपनी हैं उन न कीज है उनका बोगस सीड बनाया जारा था भावाज में जब प्रव में फॉमेशन लेई तो आरूपी ने बताया आरूपी का नाम राजू, यस स्वाल In माल 28-29 टन माल में लेके आ चुका हूँ और करीब करीब 15 टन माल 14-15 टन माल में बेच चुका हूँ इसने यह जो माल है बेचा है वर्धा, यवत माल, नाकपूर, अमरावती, आसपास भंडारा जितने भी जिले हैं विधर्वा के आसपास के सभी जिलों में इसने यह माल बेचा है क्रिशी अधिकारी की तकरार पे इन्वारमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट, सीड आक्ट, ट्रेडमार्क एक्ट, आईपीसी 424-68, 471 के हिसाब से 15 लोगों पे इसमें नामज़द F.I.R. की गई है इसके अलावा भी लोग इसमें शामिल होंगे तो वो भी पता लगेगा आठ लोगों को अब तक अटक किया गया है और करीब एक क्रोड 55 लाग का माल यहां पे जब्ट किया गया है अगे LCB और सेवगराम पूली स्टेशन के मारफ़त के तपास चाले है इन्वी सेड नीउस के लिए रवी ये नोरकर की रिपोर्ट